हेलो फ्रेंड्स वेलकम ट्यू मैं यूटिप चैनल तो आज हम आपको स्टेप हेर कट करके दिखाएंगे जो मेरे क्लाइंट हैं उनके बाल जो है वो लंबे हैं उनका ऐसा था कि उन्होंने कहीं से किसी और सलान से सर्वीस ली थी हाइलाइट्स तो उनके बालों पर उबर प्रोसेस कर दियां उन्होंने स्मूधनीं प्लस हाइलाइट् z अभी मेरे कलाइंट चाहते हैं शौक्ट हेर हो मेरे और स्टैप चाहिए है उनकों के बालों में तो मैं आपको पूरी वीडियो में दिखाऊंगा कि हम स्टैप कट कैसे करेंगे तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें सीदेखिए फर्स्ट हम बैक से एक वान लेंथ हेर कट कर रहे हैं कि जिसके साथ हम लेंथ मेंटेन कर सके तो मैंने उनके बालो को कट कर दिया है उनसे पूछ के कितनी उनको लेंथ चाहिए बैक से मैंने हाफ बाल पहले लिए है कि क्योंकि इनके बालो की जो लेंथ है वो लंबी थी और वालो में वाल्यूम भी जादा था तो मैंने पहले half section लिया तो उसको मैं proper cut कर रहा हूँ उसके बाद मैं half जो दूसरा है वो भी मैं उसको भी proper दोनों side से पहले मैं एक mid section लोगा mid section लेने के बाद उसको मैं proper com करूँगा 0 degree पे cut करना है जी हाँ 0 degree पे cut करना है अगर आपको degrees के बारे में knowledge नहीं है तो आप में को comments में बताईए अगर आपको degrees के बारे में knowledge नहीं है तो हम क्या करेंगे session आपको पूरा मैं उसके क्या कहते है degrees पे बना कर दिखाऊँगा पूरी video आपको मैं पूरा session तो अभी ये देखिए पूरा one length cut कर लिया है तो ये देखिए one length हमने side से भी कर लेना है जो front वाले hairs है one length hair cut करने के बाद मैं आपको बताऊँगा proper हमने one length कर लेना है उसके बाद फिर हम back से एक half section निकालेंगे half section निकालने के बाद उसको हम पहले जो है वो 45 degree पे cut करेंगे इसी देखिए इधर से भी हमने दूसरी side से भी same कर लेना है इसी देखिए यहाँ झाले बाद एक बाद प्रहाँ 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 जाए यहाँ प्रहाँ यहाँ आपको प्रहाँ जब एक विस्वर्ण झाल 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 झाल